Hello friends, mai hu rajan और स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल RD Boutique पर। आज एक बार फिर से देखेंगे ब्लाउज की कटिंग। आज देखेंगे कटोरी ब्लाउज की कटिंग, ठीक है। बिल्कुल पॉपुलर साइज रहेगा ये, अड़तीस इंच चेस्ट साइज, साढ़े चौदह इंच इसकी लंबाई, चेस्ट अड़तीस इंच, कमर बत्तीस इंच का, शोल्डर साढ़े चौदह इंच, बॉडी के नाप पर सामने का गला साढ़े छः इंच, पीछे गला दस इंच। कंप्लीट मेजरमेंट बॉडी से लिया गया है। इसकी कटिंग कैसे करनी है चलिए मैं आप लोगों को विस्तार से बता रहा हूँ किस तरह से आप इसको कटिंग करोगे। तो यहाँ पर हमने लिया एक पेपर, आज बताऊंगा पूरा फर्मा बनाने के लिए कि कैसे आपको इसका फ्रेम तैयार करना है। अगर आप हमसे स्पेशल पेपर कटिंग्स मंगाना चाहते हो तो अमेजोन पे आप दिलीप टेलर सर्च कर सकते हैं या फिर डिस्प्ले पे चल रहा है व्हाट्सएप नंबर पे आप मैसेज करके पूरी जानकारी ले सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। लंबाई यहाँ पर साढ़े चौदह इंच के एक इंच का मार्जिन लेंगे और निशान लग जाएगा आपका साढ़े पंद्रह इंच पर। ये निशान आपको दो जगह लगाने हैं ताकि स्केल से आप इन निशानों को बराबर मिला सको। ये इस टाइप से जब आप निशान मिला देते हैं उसके बाद बात करेंगे यहाँ पर बॉडी मेजरमेंट में शोल्डर की। तो बॉडी नाप जब हमने लिया तो शोल्डर मिला साढ़े चौदह इंच का, उसका हाफ करके हम निशान लगाएंगे तो ये सवा सात इंच का निशान। और एक बेसिक कैलकुलेशन जैसा कि मैंने बताया है, पीछे गला अगर आपको डीप रखना है तो शोल्डर आपको डेढ़ इंच माइनस करना है, ठीक है। हाफ करने के बाद डेढ़ इंच माइनस करना है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। तो ये निशान आपका आएगा पौने छः इंच पर, क्लियर है। ये पौने छः इंच का निशान यहाँ पर भी लगाएंगे और दोनों निशानों को इस तरह से स्केल से मिला लेना है। अब जैसे ही आप ये निशान मिलाए, आप बात करेंगे आर्म होल की। तो यहाँ पर अड़तीस इंच चेस्ट के लिए आर्म होल आप पौने छः या छः इंच की ले सकते हो। ये सीधा निशान की मैं बात कर रहा हूँ, ये आर्म होल गोलाई नहीं है, ठीक है। ये निशान हमने लगाया। उसके बाद अब बात करेंगे चेस्ट और कमर की। तो पहले बात करते हैं लूजिंग की। अड़तीस इंच चेस्ट है, दो इंच का देंगे लूजिंग, तो ये हो जाएगा चालीस इंच, ठीक है। ये बेसिक नॉलेज है, इस सब चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। बॉडी मेजरमेंट जब भी लेंगे तो लूजिंग अलग से देना पड़ता है। जैसे कमर की बात करें तो बत्तीस इंच कमर है, यहाँ पर आप चाहो तो एक इंच भी लूज कर सकते हो, दो इंच भी लूज कर सकते हो। मैं नॉर्मली दो इंच करता हूँ तो दो इंच बता रहा हूँ। यहाँ पर देखिए चौंतीस इंच कमर हो जाएगा, ठीक है, दो इंच यहाँ पे भी ऐड हो गया। अब बात करेंगे कि इसका मेजरमेंट कैसे लेना है। तो चालीस इंच हो गया अब चेस्ट, इसका चौथा हिस्सा लेंगे तो ये हो जाएगा दस इंच, ठीक है, दस इंच का निशान। और उसके बाद आपको अलग से यहाँ पर सिलाई मार्जिन देना है। वो सिलाई मार्जिन जो आपका होगा वो होगा सवा इंच का। बहुत से लोगों के प्रश्न होते हैं कि सर क्या यहाँ पर हम डेढ़ इंच पौने दो इंच का मार्जिन ले सकते हैं? तो जी बिल्कुल, आप यहाँ पर जितना मार्जिन चाहो ले सकते हो, लेकिन पौने दो इंच से ज़्यादा ना लो, ये मेरी रिकमेंडेशन रहेगी आप सभी लोगों के लिए। कमर की अगर बात करें तो अब कमर हो गया चौंतीस इंच का, इसका चौथा हिस्सा लेंगे तो ये हो जाएगा साढ़े आठ इंच। और उसके बाद कमर पे आपको लेना है सवा दो इंच का मार्जिन। अब एक चीज यहां पर आप ध्यान रखोगे, जितना आपने चेस्ट पे मार्जिन लिया है उससे एक इंच ज्यादा आपको कमर पे मार्जिन लेना है, ठीक है। कमर पे आपका मार्जिन एक इंच ज्यादा इसलिए होता है क्योंकि कमर पे डॉट लगते हैं। इन निशानों को अब बराबर इस प्रकार से आपको मिला देना है। जैसे ही आप ये निशान मिलाए, वापस से आएंगे ऊपर की साइड में, बात करेंगे शोल्डर और आर्म होल की। तो शोल्डर आपको डाउन करना है गले की तरफ, क्योंकि हम डीप गला बना रहे हैं, और आर्म होल भी अंदर की तरफ, ठीक है। दोनों हाफ इंच डाउन कर देंगे और स्केल से इस निशान को इस तरह से लगा लेंगे।
इसके बाद हम बात करते हैं कि हमें गला कितना लेना चाहिए, ब्रॉडनेस ऑफ नेक। तो गले की यहाँ पर चौड़ाई आप लोगे सवा दो इंच की, ये इस टाइप से। और जैसे सामने गले की बात करें तो यहाँ पर साढ़े छः इंच का सामने गला है, तो ये साढ़े छः इंच का निशान लगा देते हैं। अगर आपको सात लगाना है तो आप सात भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। ये इस टाइप से सीधा निशान मिलाए और नीचे गले का थोड़ा सा फैलाव देंगे, ऊपर हमने सवा दो लिया, नीचे ढाई कर लेंगे और इस निशान को स्केल से फिर से मिला देंगे। और फ्रेंड्स चूंकि ये एक कटोरी ब्लाउज है तो यहाँ पर गले पे आप एक्सपेरिमेंट नहीं करोगे, सिंपल गोल गले का शेप देना है बिल्कुल नज़दीक से, ये ऐसे, ठीक है। अब यहीं पर हम बात कर लेते हैं आर्म होल की, उसके बाद आएंगे कटोरी ब्लाउज के इंपॉर्टेंट टिप्स के ऊपर में। तो यहाँ पर देखना, एक इंच की दूरी से आपके आर्म होल की पहली गोलाई घूमेगी, ये इस टाइप से, और दोनों गोलाइयों के बीच में जो आपको गैप रखना है वो पौन इंच का रखना है। अब चेस्ट मार्जिन की साइड जाते हुए आपका ये जो निशान है थोड़ा डाउन होकर के इस तरह से कटेगा, इस चीज को थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। ये हो जाने के बाद यहां पर देखना, अब कटोरी ब्लाउज आपको बनाना है तो एक इंपॉर्टेंट निशान आता है बेल्ट का निशान। वो निशान आप कैसे लोगे, तो यहां पर मार्जिन सहित ब्लाउज की लंबाई है साढ़े पंद्रह इंच की, बेल्ट का निशान आपको लगाना है पौने तेरह इंच पे, ये पौने तेरह पे निशान, ठीक है। उसके बाद ये निशान हम इस तरह से सीधा मिला लिए, ये आपका हो गया बेल्ट, जिसको हम योग पट्टी भी बोलते हैं। अब बात करते हैं कटोरी साइज की। तो 38 इंच चेस्ट में देखिए, अगर आपने बॉडी मेजरमेंट लिया है तो कटोरी 6 इंच लगभग आती है, 38 इंच चेस्ट में पौने छः, छः डिपेंडिंग। और ये आप क्या करोगे, 6 इंच का जैसे आपने निशान लगा दिया, ठीक है, ये निशान लगाए, एक निशान आपको यहाँ लगाना है, एक निशान आपको ऊपर लगाना है। ये दो जगह निशान लगाने के बाद स्केल से इन निशानों को इस तरह से मिलाना है, ये क्लियर है। तो कटोरी ब्लाउज के लिए मैं दो मुख्य जानकारी आप लोगों को दे रहा हूं कि कटोरी का निशान कैसे लगाते हैं। तो पहले बात करेंगे यहां पर शोल्डर से, गले की तरफ जो एक निशान लगता है ये आप गले के हिसाब से लगाओगे, ठीक है, गले के हिसाब से, चेस्ट के हिसाब से। यहां पर आपका आएगा सवा पांच इंच पर यह निशान, ये हो गया पहला निशान। साइज कम है तो ये कम आएगा, साइज बहुत ज्यादा है तो ये ज्यादा आएगा, ठीक है, इस चीज को भी ध्यान रखना। और उसके बाद आर्म होल जो गोलाई है, इस गोलाई में यहां पर आप ऊपर वाली गोलाई से, मतलब पीछे पल्ले की गोलाई से ढाई इंच का निशान लोगे, कब तक, 40 इंच चेस्ट तक। उसके बाद आप नीचे वाली गोलाई से ढाई इंच का निशान लोगे ताकि क्रॉस पट्टी जो है आपकी पतली ना हो, ठीक है। ये अब हम निशानों को मिलाते हैं, कैसे मिलाएंगे, ये इस टाइप से मिलाने के बाद आपको कटोरी का शेप देना है, गोल शेप, तो ये हल्का सा राउंड आएगा, ये ऐसे, ये हो गया। अब देखें, कटोरी हमने लिया छः इंच का, छः इंच की जब कटोरी लिए हैं तो उसका सेंटर लेंगे तो वो होगा तीन इंच का, ये तीन इंच का निशान लगाए। अब यहां से इसी सेंटर से एक इंच ऊपर हमको एक निशान लगाना है, तो ये आपका कटोरी का डॉट पॉइंट बनेगा, क्लियर है। इसके बाद देखना, यहीं पर मैं बात करूंगा बेल्ट का शेप। तो बेल्ट का नोक आपको निकालने के लिए सवा दो इंच की ये दूरी लिए इस टाइप से, और यहां से आपको तिरछा कर देना है पौन इंच ऊपर।
क्लियर है? ये इस टाइप से। तो ये आपका कंप्लीट ड्राफ्टिंग होता है कटोरी ब्लाउज का। आगे और क्या क्या करना है वीडियो को पूरा ध्यान से देखते रहिए, मैं हर एक चीज़ों को कंप्लीटली एक्सप्लेन कर रहा हूँ। अभी करते हैं कटिंग। शोल्डर पे आपको डाउन वाले निशान पे काटना है और आर्म होल पे बाहर वाले निशान पे काटना है। और जैसा कि मैंने कहा कि अगर आप ब्लाउज के पेपर कटिंग फर्मा मंगाना चाहते हो तो डिस्प्ले पे जो नंबर चल रहा है आप उस पर पूरी इंक्वायरी कर सकते हैं और कैश ऑन डिलीवरी पे पेपर कटिंग्स मंगा सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए ये वाला जो निशान है आपको इस तरह से काटना है। इस तरह से जब आप काटोगे तो आपका सामने और पीछे पल्ला अलग अलग हो जाएगा, लेकिन अलग करने से पहले यहाँ पे एक गले का छोटा सा कट लगा देना। ठीक है, अब क्या करोगे, ये आपका सामने का पल्ला है जिसपे पूरे निशान लगे, बेल्ट आपको काट के अलग कर देना है। उसके बाद यहां पर देखिए आर्म होल को छांट देना है। अब इसके बाद हम करेंगे गले की कटिंग। अब हम कटोरी अलग करेंगे। यह हो गया। इसके बाद देखिए एक जरूरी जानकारी जो कटोरी के बारे में, ये जो कटोरी हमने कट किया ये आपका फिट नहीं होगा। ठीक है, इस पे डॉट लगाना है तो डॉट के लिए आपको अलग से मार्जिन देना पड़ेगा, उसको समझिए। सबसे पहले आपको इसको सेंटर से फोल्ड करना है, ये ऐसे, और ये जो हमने सेंटर का निशान लगाया ना, इन पे कट्स लगा देने हैं इस प्रकार से। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, यहां पर हम कटोरी को मार्जिन दे करके बढ़ाएंगे। कैसे बढ़ाना है और आपको क्लियर समझ में आए इसलिए मैं यहाँ पर जो है हल्का हल्का मार्किंग कर देता हूँ, ताकि जो मार्जिन देने के लिए मैं बताऊंगा वो आपको क्लियरली समझ में आए, क्योंकि सेम कलर का पेपर होगा तो इसलिए इस तरह से मार्किंग कर देने से आपको स्पष्ट रूप से इसमें समझ में आएगा। चलिए एक एक्स्ट्रा पेपर लेते हैं मार्जिन वाली कटोरी काटने के लिए, और यहाँ पर देखना स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कटोरी को गोल कैसे बनाते हैं और आप कैसे एक परफेक्ट कटोरी बना सकते हो। हंड्रेड परसेंट फिटिंग आएगी इसमें। ये कटोरी है, हमने इसको रखा, नीचे एक एक्स्ट्रा पेपर लिया है, एक स्केल यहाँ पर आपको हमेशा जरूरत पड़ेगी। ठीक है, स्केल का यूज करना। सबसे पहले ये जो सेंटर है इस पर एक गोल निशान लगा दें, ये ऐसे, क्लियर। अब हम क्या करेंगे, ये स्केल लेकर के निशान को आगे बढ़ाएंगे इतना। आगे बढ़ाने के बाद टेप से यहाँ पर एक मेजरमेंट लेना है जो कि सेंटर से ढाई इंच का एक निशान होगा। ठीक, ये निशान के बाद यहाँ पर थोड़ा गौर करिएगा, इधर जो हम निशान लेंगे ये सवा इंच दूरी पर लेना है, सवा इंच मार्जिन इस साइड में, ये ऐसे। और तरीका भी आप लोग देखते रहिए किस तरह से हम ले रहे हैं। तो यहां पर सवा इंच का मार्जिन इस साइड में भी, दोनों साइड सवा इंच का मार्जिन, सेंटर से नीचे ढाई इंच का मार्जिन, क्लियर है। इतना करने के बाद इन निशानों को आपको इस तरह से मिलाना है।
ये ऐसे, ठीक, और ये वाला निशान भी ऐसे, तो दोनों मिल गया। अब स्केल को हमने रख दिया। यहाँ पर देखना गले का जो शेप है ना, उसमें दोनों नोक पर आपको सिलाई मार्जिन देना है। अब सिलाई मार्जिन कितना, हाफ इंच का, ठीक, ये इस नोक पर भी और इस नोक पर भी, यस, दोनों साइड हाफ इंच का आपका मार्जिन चला जाएगा। फिर ये निशान भी आप स्केल से इस तरह से मिला दो। और अब अंत में बच गया ये गोलाई वाला निशान, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। ऊपर से इस टाइप से शुरुआत करना, देखिए, और नीचे इसको आपको इस तरह से मिलाना है कि ये जो सवा इंच का मार्जिन है उस पर आकर के ये बराबर बैठे। क्लियर है? ये एक बार इसको आप देख सकते हो, चाहो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, मैं स्केल भी हटा देता हूँ ताकि आपको प्रॉपर समझ में आए। ये देखिए, ये इस प्रकार से हमने किया कटोरी को कंप्लीट सेट, ठीक है। अब करते हैं इसकी कटिंग और थोड़ा सा बताऊंगा डॉट के बारे में कि आपको डॉट कैसे लेना है। ये हो गया। अब देखिए इसके डॉट के लिए आपको इसको फोल्ड करना है, लेकिन फोल्ड करते वक्त एक बात हमेशा ध्यान रखना कि कटोरी का गोलाई वाला हिस्सा ऊपर होना चाहिए, ठीक है, इस चीज को ध्यान रखना। जब आप इसको सेंटर से फोल्ड करोगे ना, देखिए मैं इसका सेंटर दिखा रहा हूं आप लोगों को, ये देखो इस तरफ हमने एक निशान भी लगाया सेंटर का, तो आपको क्लियर यहाँ पे मालूम होगा, ये इस टाइप से, ठीक है, ये सेंटर है, ये देखो इसको जब हमने फोल्ड किया तो ये थोड़ा सा छूट गया, देखिए कितना छूटा, लगभग पाव इंच, इतना ही पाव इंच और छोड़ देना अपनी तरफ से, ये ऐसे। अब लेंगे कटोरी का सेंटर। कटोरी हमने किस साइज का लिया था, 6 इंच का, तो सेंटर होगा 3 इंच, ये 3 इंच का निशान, ठीक। उसके बाद ये वाला आपका निशान इस सेंटर पॉइंट से जाकर के मिलेगा, तब आपके कटोरी का परफेक्ट डॉट बनेगा। गोल कटोरी आएगी, डॉट में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा और बहुत ही अच्छी आपकी इसमें फिटिंग आएगी। ये बन गया परफेक्ट कटोरी जो आपका क्रॉस पट्टी में जाकर के फिट होगा, ठीक है। इस कटोरी का आपको ध्यान रखना है, ये इस तरह से बनाओगे तो फिटिंग बहुत अच्छी आएगी। बहुत सारी चीज़ें होती हैं विस्तार से इस चैनल पे भी जब अब मैं कटिंग बताने लग गया हूँ तो बहुत सारे टिप्स इस चैनल पे भी आप लोगों को दूंगा मैं आगे। और आप बहुत ज़्यादा कटिंग सीखना चाहते हैं, इंटरेस्टेड हैं कटिंग के लिए, तो हमारे main channel Dilip tailors and boutique पे जाकर के विजिट करना, वहाँ पे आपको केवल कटिंग की ही वीडियोस लगातार मिलेंगी, तो उस चैनल को आप लोग कर सकते हो सब्सक्राइब। बेल्ट की अगर बात करें तो फ्रेंड्स ये जो बेल्ट है इसमें आपको पौन इंच का मार्जिन देना है जब आप फर्मा बनाओगे, तो ये इतना मार्जिन एक्स्ट्रा आपको कपड़े पर जब आप इस फर्मे को रख करके काटोगे तो देना है, ठीक, इस बात का भी ध्यान रखना। और एक चीज़ जो जरूरी विशेष सूचना रहेगी आप लोगों के लिए, जो लोग पेपर कटिंग्स मंगाए हैं या मंगाने का सोच रहे हैं, कोई भी ब्लाउज का पैटर्न हो, आपको किसी भी तरह का मार्जिन नहीं देना, आपको सीधा रखना है और कटिंग करना है। तो जो लोग मंगाए हैं वो लोग भी इस बात का विशेष ध्यान रखें कि हमने सभी मार्जिन को ऐड कर दिया है। थोड़ा सा मैं बात करूंगा पीछे पल्ले के बारे में, तो ये जो पीछे का पल्ला है इसमें गले का हमने कट लगा दिया है ऑलरेडी, चौड़ाई का। गहराई की बात करें, जैसे हमें 10 इंच लेना है गला, तो ये 10 इंच का निशान लेंगे, ठीक है, ये ऐसे।
उसके बाद नीचे गला यहाँ पर थोड़ा फैलाव देंगे तो एक स्केल पहले लेते हैं, इस निशान को आगे बढ़ाते हैं। अब हम क्या करेंगे, नीचे गला फैलाव देंगे तीन इंच का और ऊपर उस सवा दो इंच वाले निशान से मिला देंगे। मिलाने के बाद जो शेप आप देना चाहते हो गले का, जैसे यहाँ पर हम देंगे आज मटके गले का शेप, तो नीचे तो आपका गोल शेप ही आएगा, मटके गले में नीचे गोल गला ही होता है, लेकिन मटका का जो शेप आप लोग देखे होंगे मटका किस तरह से होता है, ये थोड़ा सा अंदर आएगा इस टाइप से और उसके बाद थोड़ा बाहर निकल करके उसी गोल गले में जाकर के मिल जाता है। ये होता है परफेक्टली मटके गले का शेप। डॉट की अगर बात करें तो दूरी होगी साढ़े चार इंच की, ये इस टाइप से, और ऊंचाई भी लगभग होगी इसकी सवा चार इंच की, ठीक है। ये यहाँ पर निशान लगाते हैं, फिर ऊंचाई के लिए यहाँ पर ये इस टाइप से निशान लगाएंगे और स्केल से आपको इसको सीधा मिला देना है। पीछे पल्ले का डॉट आपका हाफ इंच का लगेगा। गला मैं काट करके नहीं बता रहा हूँ। आस्तीन कटिंग हर एक ब्लाउज में सेम होता है, इसलिए उसको रिपीट नहीं करूंगा। सिलाई अगर आप देखना चाहते हो दिलीप टेलर्स एंड बुटीक पे विजिट करके सर्च करना कटोरी ब्लाउज की सिलाई, आपको वीडियो मिल जाएगा। मैं उम्मीद करूंगा आप लोगों को इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। मैं rajan आपसे फिर मुलाकात करता हूँ किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।